आज से हम ग्रामीण विकास के बारे में पढ़ेंगे। ग्रामीण विकास में ग्राम ग्राम ग्रामीण परिवेश, राजस्व विभाग एवं राजस्व परिषद। चलिए देखते हैं ग्रामीण विकास क्या होता है। ग्रामीण विकास। भारत गाँवों का देश कहलाता है, अतः भारत के सर्वांगीण विकास के लिए यह जरूरी है कि गाँवों के विकास का समुचित ध्यान दिया जाए। ग्राम विकास से अभिप्राय है ग्राम क्षेत्रों में रहने वाले अनेकों अनेक न्यून आय वर्ग के लोगों के जीवन स्तर सुधार लाना तथा उनके विकास के क्रम को आत्मपोषित करना। यह एक ऐसी व्यूह रचना है जो लोगों के एक विशिष्ट समूह निर्धन ग्रामीण के आर्थिक एवं सामाजिक जीवन को उन्नत बनाने के लिए बनाई गई है। इसका उद्देश्य विकास के लाभों को ग्रामीण क्षेत्रों में जीवन यापन की तलाश में लगे निर्धन निर्धनतम लोगों तक पहुंचाना है। इसके अंतर्गत एक निश्चित ग्रामीण क्षेत्र में ग्रामीण जीवन की गुणवत्ता में सुधार के लिए प्राकृतिक तथा मानवीय संसाधनों का सर्वोच्चम सर्वोत्तम उपयोग करना। अब आगे देखते हैं ग्रामीण विकास का प्रारंभ कैसे हुआ था। चलिए देखते हैं। भारत को गाँवों का देश कहा जाता है। भारत में छः लाख से अधिक गाँव हैं तथा बहत्तर दशमलव दो परसेंट से अधिक जनसंख्या गाँवों में निवास करती है। लगभग 121 करोड़ की जनसंख्या वाले भारत में केंद्र और राज्यों की सरकारें अनेक गाँवों का विकास नहीं कर सकती। इसके अतिरिक्त प्रत्येक गाँव, कस्बे, जिला और तहसीलों की अपनी आवश्यकताएँ हैं। सभी स्थानों के आर्थिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक विकास का धरातल भी समान नहीं है। लोकतांत्रिक सरकारों का दायित्व काफ़ी बढ़ जाता है और वह जनता के प्रति जवाबदेही होता है। इसलिए शासन को सुव्यवस्थित चलाने के लिए सत्ता का विकेंद्रीकरण आवश्यक है, क्योंकि केंद्र क्योंकि केंद्र की सरकार सभी गाँवों में नहीं पहुँच सकती और यह भी संभव नहीं है कि सभी प्रकार के कार्यों का संबंध कार्यों का संबंध केंद्रीय सरकार, केंद्र सरकार से हो। ये सभी बातें यह मांग करती हैं कि सत्ता का विकेंद्रीकरण किया जाए। चलिए आगे देखते हैं। ग्राम ग्राम के बारे में जानेंगे। नगर की तुलना में एक निश्चित छोटी भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाली जनसंख्या के इस निवास को ग्राम कहते हैं। इस निवास को ग्राम जहाँ निश्चित भौगोलिक क्षेत्र राज्यपाल द्वारा अधिसूचित होता है। यहाँ बहुसंख्यक जनसंख्या प्राथमिक कार्यों से जुड़ी होती है। प्राथमिक कार्यों से आशय है कि अधिकतम लोग कृषि से संबंधित कार्यों पर ही निर्भर होते हैं और यह उनके जीविकोपार्जन का प्रमुख साधन है, जैसे कृषि, पशुपालन, कीट पालन, बागवानी आदि करना। ग्राम का सबसे पहला उल्लेख ऋग्वेद में मिला है। यहाँ पर ग्राम शब्द का तेरह बार उल्लेख किया गया है। वर्तमान में भारत में छः लाख से अधिक गाँवों की गाँव है और लगभग बहत्तर, सत्तर परसेंट जनसंख्या गाँव में निवास करती है। एशिया का सबसे साफ सुथरा गाँव कौन सा है? मेलेनोंग मेघालय है। गाँव मेलेनोंग मेघालय में है। भारत का पहला डिजिटल ग्राम अकोदरा अकोदरा गुजरात है। चलिए आगे देखते हैं। ग्रामीण और नगरीय समाज में अंतर। ग्राम और नगर में निम्न निम्न निम्नलिखित तालिका के माध्यम से अंतर दर्शाया गया है। पहला आधार, ग्रामीण समाज, नगरीय समाज। व्यवसाय के आधार पर समस्त समस्त कृषक और उनके परिवार समुदाय में कृषि के अतिरिक्त साधारणतः अन्य व्यवसाय व्यवसायों के कुछ ही प्रतिनिधि होते हैं। नगरीय समाज सभी व्यक्ति विशेषतः वस्तुओं का निर्माण, यांत्रिक कार्य, व्यापार, उद्योग, व्यवसाय, शासन तथा खेती के अतिरिक्त दूसरे व्यवसाय करते हैं। परिवेश, मानवीय ग्रामीण समाज में मानवीय सामाजिक परिवेश पर प्रकृति की प्रबलता होती है। लोगों का प्रकृति से प्रत्यक्ष प्रबंध संबंध होता है। नगरीय सम, समाज प्रकृति से अधिक पृथकता, प्राकृतिक तथा परिवेश पर मनुष्य के बनाए बनाए हुए परिवेश की प्रबलता होती है। तीसरा देखते हैं समुदाय का आकार। छोटे समुदाय कृषिवाद और समुदाय के आकार में नकारात्मक संबंध है। नगरीय समाज उसी देश और काल में ग्रामीण समुदायों की अपेक्षा नगरीय समुदायों का आकार निश्चित रूप से बड़ा होता है, अर्थात नगरीय नगरीयता और समुदाय के आकार में आपस में नकारात्मक संबंध होता है। जनसंख्या घनत्व उसी देश और उसी काल में नगरीय समुदाय की अपेक्षा जनसंख्या का घनत्व कम होता है। साधारणतः घनत्व और ग्रामीणता में आपस में नकारात्मक संबंध है। ग्रामीण समुदाय की अपेक्षा जनसंख्या घनत्व अधिक होता है। नगरीय और नगरीयता और घनत्व में आपस में सकारात्मक संबंध है। जनसंख्या की सजातीय और विजातीय विजातीयता, सजातीयता तथा विजातीयता। नगरीय जनसंख्या की तुलना में ग्रामीण समुदाय में प्रजाति और और मानसिक लक्षणों में अधिक सजातीय होती है। विजातीयता से नकारात्मक पारस्परिक संबंध है। ग्रामीण समुदाय की तुलना में उसी काल में अधिक विजातीयता से सकारात्मक पारस्परिक संबंध है। चलिए आगे देखते हैं। लास्ट, सामाजिक विभेदीकरण और स्तरीकरण गतिशीलता। ग्रामीण विभेदीकरण स्तरीकरण नगरों की अपेक्षा कम है। जनसंख्या की प्रादेशिक, व्यवसायात्मक और दूसरे प्रकार की गतिशीलता तुलनात्मक दृष्टि से कम गहन होती है। साधारणतः गाँवों से नगरों की अधिक नगरों को अधिक लोग जाते हैं। गाँवों से नगरों को अधिक लोग जाते हैं। विभेदीकरण और स्तरीकरण का नागरिकता से सकारात्मक पारस्परिक संबंध है, प्रतीत होता है। नागरिकता और गतिशीलता में आपस में सकारात्मक संबंध है। केवल सामाजिक आपदाओं के समय में ही नगरों से गाँवों की ओर अपेक्षाकृत अधिक लोग जाते हैं। लास्ट पॉइंट देखते हैं। सामाजिक अंतःक्रिया की पद्धति। प्रति मनुष्य कम संख्या से संपर्क है। प्रति मनुष्य कम संख्या जिसके सदस्यों और पूरे समाज के लिए अंतःक्रिया पद्धति का संकुचित क्षेत्र है। प्राथमिक संपर्कों का अधिक महत्व है। व्यक्तिगत और अपेक्षाकृत अधिक अस्थायी संबंधों में तुलनात्मक सरलता और निष्कपटता मनुष्य के भाव साथ मानव प्राणी की तरह अंतःक्रिया होती है। अधिक जनसंख्या अधिक जनसंख्या से संपर्क प्रति मनुष्य और प्रति समूह अंतःक्रिया पद्धति का अधिक विस्तृत क्षेत्र है। माध्यमिक संपर्कों की प्रबलता अव्यक्तित्व अवसर के अनुकूल और थोड़े समय तक रहने वाले संपर्कों की प्रबलता और अधिक जटिलता, अनेक रूपता, छिछलापन और संबंधों का प्रति प्रतिमानवीकरण मानवीकरण मनुष्य के प्रति संख्या या पता की तरह अंतःक्रिया होती है। मनु स्वतंत्रता के बाद ग्रामीण विकास कैसे हुआ? ग्रामीण विकास के बारे में जानें। महात्मा गांधी की महात्मा गांधी की ग्राम स्वराज की कल्पना को साकार करने के लिए स्वतंत्रता के बाद इस दिशा में तेज़ी से क्रमिक प्रगति देखी गई है। उन्नीस सौ बावन में योजना आयोग की तरह सामुदायिक परियोजना प्रशासन नाम के एक संगठन को स्थापित की गई। इसे सामुदायिक विकास संबंधित कार्यक्रमों के कार्यक्रमों के संचालन का दायित्व सौंपा गया। उन्नीस सौ बावन में प्रारंभ किया गया सामुदायिक विकास कार्यक्रम ग्रामीण विकास के इतिहास में मील का पत्थर था। इस कार्यक्रम के बाद में कई बदलाव आए और इसे विभिन्न मंत्रालयों द्वारा संचालित किया गया। अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर में खाद्य और कृषि मंत्रालय के हिस्से के रूप में ग्रामीण विकास विभाग अस्तित्व में आया। अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी में इस विभाग का विभाग का दर्ज बढ़ाया दर्जा बढ़ाया गया। इसे ग्रामीण पुनर्निर्माण मंत्रालय का नाम दिया गया। बाद में इस मंत्रालय को ग्रामीण विकास मंत्रालय का नाम दिया गया और एक बार फिर इसे कृषि एवं ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत इसे एक विभाग के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। सितंबर उन्नीस सौ पचासी में इसे एक बार फिर कृषि मंत्रालय के रूप में पुनर्गठित किया गया। उन्नीस सौ इक्यानवे में विभाग का दर्जा बढ़ाकर ग्रामीण विकास मंत्रालय बनाया गया। उन्नीस सौ बानवे में इस मंत्रालय के अंतर्गत एक और अन्य विभाग बंजर भूमि विकास विभाग का सृजन किया गया। ग्रामीण विकास के प्रमुख कार्य। ग्रामीण ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा चलाए जा रहे प्रमुख कार्यक्रम इस प्रकार के। दिहाड़ी आधार पर रोजगार देने के लिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम M G N R E G A MNREGA. स्व स्वरोजगार एवं कौशल विकास के लिए राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका mission N R L M. B P L परिवारों को आवास घर उपलब्ध कराने हेतु सभी के लिए आवास प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण P M A Y G. उत्तम गुणवत्ता वाली सड़कों के निर्माण हेतु प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना P M G S Y. सामाजिक पेंशन हेतु राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम N S A P. Shyam Prasad Mukherjee रब urban R U R B A N urban mission. भूमि की उत्पादकता उत्पादकता बढ़ाने के लिए समय समेकित जल संभरण प्रबंधन कार्यक्रम I W M P I W M. Uttar Pradesh राजस्व विभाग के बारे में जानते हैं। राजस्व विभाग में राजस्व सचिव शाखा के अंतर्गत निम्नलिखित पाँच विभाग आते हैं। पहला है राजस्व परिषद, दूसरा चकबंदी आयुक्त, दूसरा तीसरा राहत आयुक्त, चौथा निर्देशक भूमि अध्यापति, पांचवा प्रमुख संपादक जिला गजेटियर। ये सभी विभाग लखनऊ में स्थित हैं। राज्य परिषद राज्य परिषद राजस्व परिषद की स्थापना 1931 में इलाहाबाद में हुई थी। उत्तर प्रदेश में मालगुजारी से संबंधित अन्यायिक कार्यों की सबसे बड़ी संस्था राजस्व परिषद ही है। राजस्व परिषद के सदस्य कमिश्नरों में से ही नियुक्त किए जाते हैं। राजस्व परिषद राजस्व न्यायालयों का शीर्ष न्यायालय है। राजस्व परिषद के सदस्यों की नियुक्ति राज्य सरकार करती है। राजस्व परिषद के निर्णय उच्च न्यायालय के निर्णय की भांति सारे राजस्व न्यायालयों पर बाध्यकरण बाध्यकारी है। राजस्व परिषद के कार्यों को हम सामान्य रूप से दो भागों में बांटे गए बांट सकते हैं। पहला प्रशासनिक कार्य, दूसरा न्यायिक कार्य। चलिए आगे देखते हैं।
प्रशासनिक कार्यों में बंदोबस्त, भू अभिलेखों का रखरखाव, मालगुजारी और अन्य देयों की वसूली, दे देयों की वसूली, भूमि अर्जन आदि आते हैं। अन्यायिक कार्यों में अपीली, निगरानी और पुनर्विलोकन आदि आते हैं। राजस्व परिषद का मुख्यालय इलाहाबाद में है। राजस्व परिषद के अन्य मंडलायुक्त, जिला अधिकारी एवं उसके उनके अधीन समस्त राजस्व अधिकारी आते हैं। मंडलायुक्त को सहयोग देने के लिए अपर मंडलायुक्त होते हैं। जिला अधिकारी के अंतर्गत अपर जिलाधिकारी, एडीएम, उप जिलाधिकारी, एसडीएम, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, राजस्व निरीक्षक और Lekhpal आते हैं। राजस्व परिषद के अधीन सर्वेक्षण और अभिलेख क्रियाएँ भी होती हैं। यह कार्य जिलाधिकारी, अपर जिलाधिकारी के पर्यवेक्षण में सहायक अभिलेख अधिकारी द्वारा किया जाता है। स्वतंत्रता के बाद वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में राजस्व परिषद के प्रशासनिक एवं न्यायिक कार्यों को अलग कर दिया गया। प्रशासनिक शाखा प्रशासनिक शाखा को लखनऊ ले जाया गया और न्यायिक शाखा को इलाहाबाद में बनाए रखा गया। यह व्यवस्था अभी भी जारी है।
पानी छोड़ दी।
वर्तमान में राजस्व परिषद में एक अध्यक्ष, दो प्रशासनिक और सात अन्यायिक सदस्य हैं। राजस्व परिषद के प्रशासनिक सदस्य प्रशासनिक और अन्यायिक कार्यों का संपादन करते हैं। राजस्व परिषद के अन्यायिक सदस्य राजस्व वादों का निस्तारण करते हैं। इसके इनके यहाँ उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन एवं भूमि सुधार अधिनियम के अंतर्गत राजस्व वादों का निरीक्षण किया जाता है। उत्तर प्रदेश भू राजस्व के अंतर्गत अंतर्गत राजस्व वादों का निस्तारण परिषद के लखनऊ मुख्यालय पर मान, माननीय अध्यक्ष एवं प्रशासनिक सदस्यों द्वारा किया जाता है। राजस्व परिषद के कार्य कौन कौन से कार्य हैं, चलिए देखते हैं। भूलेखों का रखरखाव, कृषि भूमि से संबंधित आंकड़ों को एकत्रित करना, आंकड़ों की गणना और प्रकाशन, कृषि एवं पशुपालन, बाढ़, सूखा, कमी, आपदा के समय सरकार के अंग के रूप में विभिन्न सरकारी योजनाओं और सेवाओं को पढ़ना पहुंचाना, भूमि संरक्षण, भूमिहीन को भूमि पहुंचाना। राजस्व परिषद का जिला स्तर पर सोपानिक संगठन। सबसे पहले कौन आएँगे? जिलाधिकारी, फिर अपर जिलाधिकारी, उप जिलाधिकारी, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, कान कानूनगो, Lekhpal, अमीन, डीएम, एडीएम, एसडीएम, टॉप के ये तीन हैं, याद रखिएगा। Thank you.